हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश कुमार पाल आप लोगों का फिर से स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो नए टॉपिक के साथ।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो मैं उन लोगों के लिए लेकर आया हूँ जिनके घर पे wifi लगा हुआ है या जो लोग wifi का उपयोग कर रहे हैं। फ्रेंड्स, जो लोग wifi का यूज़ कर रहे होते हैं या जिनके यहाँ wifi लगा होता है, उनके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि अगर वो किसी को अपना wifi का पासवर्ड शेयर करते हैं तो वो बंदा क्या करता है, दूसरे को शेयर करता है, दूसरा क्या करता है, तीसरे को शेयर कर देता है। इससे प्रॉब्लम आती क्या है कि आपकी जो wifi की स्पीड है वो स्लो हो जाती है। और सेकंड प्रॉब्लम ये होती है दोस्तों कि जाने अनजाने में अगर उन्होंने किसी भी तरीके की इलीगल एक्टिविटी आपके wifi को यूज करते हुए कर दिया तो उसमें आप फंस सकते हैं। वैसे तो किसी को अपने wifi का पासवर्ड शेयर ना करें। सेकंड चीज दोस्तों, एक तो wifi का पासवर्ड आप फोन पे बता देते हैं या किसी को वर्बली बता देते हैं, और दूसरी चीज क्या होता है दोस्तों, आजकल आप सोच रहे होंगे मैं उनके फोन में wifi का पासवर्ड डाल दूं तो उससे किसी को पता नहीं चलेगा, जबकि ऐसा होता नहीं है। तो फ्रेंड, जैसे कि आप लोगों को पता हो कि आजकल के जो एंड्रॉइड फोन है उसमें क्या होता है कि जो आपने किसी के फोन में अगर अपने wifi का पासवर्ड डाला है तो उस wifi के पासवर्ड को वो एक क्यूआर कोड में क्रिएट कर देता है, ठीक है। उस क्यूआर कोड को अगर दूसरे फोन से आप स्कैन करेंगे तो डायरेक्टली जो आपका wifi है वो कनेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके की समस्या से कैसे बच सकते हैं? अगर आप अनचाहे wifi यूजर से बचना चाहते हैं तो मैं आज की वीडियो में आप लोगों को एक बहुत अच्छी ट्रिक बताऊंगा या एक सेटिंग के बारे में बताऊंगा, जिस सेटिंग को करने के बाद आप अनचाहे wifi यूजर से बच सकते हैं। सेकंड फ्रेंड्स, ये भी होता है कि आपके wifi आपने किसी को शेयर नहीं किया होता है, लेकिन आपका wifi कोई ना कोई यूज कर रहा होता है। तो उसके लिए मैं एक सिंपल से कुछ स्टेप बताऊंगा, कुछ सेटिंग बताऊंगा, उसको भी जरूर ध्यान से देखिएगा। तो फ्रेंड्स, बने रहे हमारी वीडियो पे, क्योंकि मैं आज की वीडियो में आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी सेटिंग और ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिससे आप अपने wifi को सिक्योर कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि wifi को सिक्योर करना आपके लिए जरूरी नहीं है, आपके फ्रेंड्स और फैमिली के लिए भी जरूरी है। wifi सभी लोग यूज करते हैं फ्रेंड्स, लेकिन काफी लोगों को नहीं पता होता कि अपने wifi की सिक्योरिटी कैसे करें। और हाँ फ्रेंड्स, कुछ लोग नए लोग होंगे जो हमारी इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो फ्रेंड्स आप लोगों से मैं ये कहना चाहूंगा कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और फ्रेंड्स नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो भी हमारे चैनल पर नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, ज्यादा देरी ना करते हुए मैं आप लोगों को करके बताता हूं कि वो सेटिंग कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास है टेंडा का राउटर, जिसकी मैं सेटिंग करके आप लोगों को बताता हूं। तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमें क्या करना होगा, गूगल क्रोम पे जाना होगा। तो गूगल क्रोम पे जाएंगे हम। फ्रेंड्स, जैसे ही आपका गूगल क्रोम ओपन हो जाता है तो उसे सबसे पहले डेस्कटॉप मोड पे लेके चले जाइए, ताकि आप जो भी वेबसाइट या कोई भी साइट जो ओपन करें वो पूरी तरीके से डेस्कटॉप की तरह ओपन हो।
तो उसके लिए दोस्त हम क्या करेंगे, राइट साइड में आपका थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, इस पर हम क्लिक करेंगे इस तरीके से। उसका नीचे देखेंगे सेकंड लास्ट डेस्कटॉप साइट, इस बॉक्स में हम टिक करेंगे। फिर हम यहाँ पर सर्च करेंगे टेंडा राउटर के लिए है one ninety two dot one six eight dot zero dot one. फिर हम यहाँ से लॉग इन कर देंगे इस तरीके से सर्च करके। और फ्रेंड्स एक बात का जरूर ध्यान रखना, आप आपका wifi कनेक्ट होना चाहिए, तभी जाके ये सेटिंग आप खोल सकते हैं और या तभी जाके आपका ये राउटर का जो पेज होता है वो ओपन होता है। तो इस तरीके का आपका पेज ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स इसके बाद यहाँ से आप पासवर्ड डालेंगे, जो भी आपने पासवर्ड सेट किया होगा, फिर यहाँ से हम लॉग इन करेंगे। फ्रेंड्स जैसे ही आपका पेज लॉग इन हो जाता है तो ये मेरे टेंडर राउटर की कुछ सेटिंग्स हैं, ये आपके फ्रंट पेज शो करते हैं, कितने लोग कनेक्ट हैं, कितनी स्पीड आपकी डाउनलोडिंग जा रही है, अपलोडिंग की कितनी स्पीड जा रही है। तो इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो मेन मुद्दा ये था कि मैं आप लोगों को कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जिससे कि आप अपने wifi को सिक्योर कर सकते हैं। तो पहला फ्रेंड्स ऑप्शन क्या है आपका, इंटरनेट सेटिंग में जाएंगे हम। ये कुछ नंबर्स होते हैं जैसे कि IP address, subnet mask, default gateway, preferred DNS and alternative DNS. इस नंबर्स को आप कहीं पर लिख लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट लेके कहीं सेव कर लीजिए, क्योंकि अगर आपके wifi में कोई भी प्रॉब्लम होती है सेटिंग करते वक्त तो आप इसको दोबारा से फिल करके अपने राउटर को कॉन्फ़िगर दोबारा से कर सकते हैं। इसके बाद हम फ्रेंड्स जाएंगे वायरलेस सेटिंग में। इसमें फ्रेंड्स आप देखेंगे wifi नेम, अगर आप चाहते हैं आपका wifi नेम क्या है आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, और आप चाहें तो इसे हाइड wifi भी कर सकते हैं। अगर यहाँ से आप क्लिक कर देंगे तो आपका wifi जो है शो नहीं करेगा। अगर इसके बाद आप wifi को कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको wifi को मैनुअली ऐड करना होगा, उसके बाद कनेक्ट करना होगा। सेकंड फ्रेंड्स आपका क्या होता है, सिक्योरिटी मोड। यहाँ से क्या होता है, आप सिक्योरिटी कर लीजिए, VPA, VPA two, PSK mixed, इस पर आप क्लिक करके यहाँ से आप पासवर्ड सेट कर लीजिए। wifi पासवर्ड में जाके कोई भी पासवर्ड आप यहाँ से डाल सकते हैं। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, wifi का पासवर्ड एक क्रिएट हो जाएगा। जैसे कि आपका कोई भी वैसे wifi ऑन किया आपने, wifi देखा कि आपका नाम आ रहा है R K Pal I T solution like, और उसने उस पर क्लिक करा तो आपका एक पासवर्ड मांगेगा। अगर आपने ये पासवर्ड सेट नहीं किया हुआ है तो इसको सेट जरूर कर लें, क्योंकि क्या होता है कि wifi प्रोवाइडर कभी कभार एक नॉर्मल सा नंबर डाल के चले आते हैं पासवर्ड में, जैसे कि आपका one two three four five six like बहुत सारे पासवर्ड होते हैं जो नॉर्मली वो डाल के चले जाते हैं, वो किसी को भी अंदाजन पता रहता है, वो टुक्का मारता सेट होता है, आपका wifi कनेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले अपने wifi का नेम चेंज कर लीजिए और उसमें पासवर्ड क्रिएट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स सेकंड चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि पासवर्ड आप लोग कहाँ से सेट कर सकते हैं राउटर को ओपन करने के लिए। जैसे कि हमने जब हमने लॉगिन किया था यहाँ से six dot zero dot one डाल के, तो उसमें हमने पासवर्ड फिल किया था। वो पासवर्ड आप कहाँ से सेट या रीसेट कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपके राउटर में कुछ और सेटिंग्स होंगी, लेकिन जो इस राउटर में सेटिंग है वो मैं बताता हूँ। इसमें आपको एडमिनिस्ट्रेशन में जाना होगा। इसका यहाँ पर आप देख रहे होंगे login password, old password, new password और रिपीट पासवर्ड। तो यहाँ से आप ओल्ड पासवर्ड डालेंगे जो भी आपके wifi प्रोवाइडर ने क्रिएट करके गया होगा आपके राउटर का। वैसे तो फ्रेंड्स जब न्यू आप राउटर लेकर आते हैं उसका जो पासवर्ड होता है और जो उसका यूज़र नेम होता है वो एडमिन एडमिन होता है। तो आप यहाँ पर एडमिन डाल के ओल्ड पासवर्ड में और न्यू पासवर्ड आप जो भी डालना चाहते हैं राउटर का वो डाल के यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसे मैं करके नहीं दिखाऊंगा, आप लोग इसे ट्राई करिएगा। अगर इसके बाद कोई प्रॉब्लम आपको आती है राउटर के पासवर्ड को क्रिएट करने में तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को उसका आंसर ज़रूर दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स मैं एक अहम और थर्ड चीज़ बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आप लोगों को जो मैंने बताया था कि अगर आप किसी को wifi पासवर्ड शेयर करते हो तो किसी और को शेयर कर देता है, वो किसी और को शेयर कर देता है। तो इस तरीके से क्या होता है, जो आपके wifi का जो लोड होता है वो काफ़ी पड़ जाता है और आपकी जो wifi की स्पीड होती है वो स्लो हो जाती है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, आपके राउटर्स में किसी में मैक फिल्ट्रेशन के नाम से एक ऑप्शन आता है, किसी में वाइट लिस्टेड के नाम से आता है। जैसे कि जो मेरा राउटर है टेंडा का, इसमें वाइट लिस्ट के नाम से आता है। तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें जाना पड़ेगा एडवांस में। हम एडवांस में जाएंगे, फिर यहाँ से आप फ्रेंड्स देख सकते हैं आपका दिखा रहा है फिल्टर मोड। इसमें फ्रेंड्स आप दो लिस्ट तैयार कर सकते हैं, वाइट लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। अगर आपने ब्लैक लिस्ट तैयार कर दी तो उसमें क्या होगा, जब आप ब्लैक लिस्ट क्रिएट कर देते हैं, क्लिक कर देंगे तो उसमें क्या होगा, जो आपने ब्लैक लिस्ट में मैक एड्रेस फिल किए होंगे वो मैक एड्रेस आपका wifi यूज़ नहीं कर पाएंगे। और वाइट लिस्ट का मतलब दोस्तों क्या होता है कि जो आपने, जैसे कि मैंने इतने सारे मैक एड्रेस एंटर कर रखे हैं, इस तरीके से आप इसे ऐड कर सकते हैं। इससे फ्रेंड्स क्या फ़ायदा होता है आप लोगों को कि जो मैक एड्रेस, जिस फ़ोन का मैक एड्रेस आपने ऐड किया होगा, सिर्फ वही फ़ोन आपका wifi यूज़ कर सकता है, कोई थर्ड पर्सन आपके wifi को यूज़ नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे कि मैक एड्रेस होता क्या है। मैक एड्रेस की फुल फॉर्म जो होता है दोस्तों, मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, इसे फिजिकल एड्रेस भी बोलते हैं। और ये फ्रेंड्स आपके फ़ोन में कहाँ मिलेगा ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैक एड्रेस आपके मोबाइल फ़ोन में मिलेगा कहाँ। तो फ्रेंड्स मेरे पास जो फ़ोन है वो है एम आई नोट फाइव प्रो। ज़्यादातर रेडमी के फ़ोन में इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपको जाना होगा पहले सेटिंग में, सेटिंग में जाएंगे, फिर वहाँ पर जाएंगे अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आप जाएंगे ऑल स्पेसिफिकेशन में, शॉर्ट फॉर्म लिखी हुई है आपकी स्पेक्स, इस पर क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ आप जाएंगे स्टेटस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे wifi MAC address. Friends wifi MAC address जो होता है वो आपके फ़ोन का परमानेंट होता है, ठीक है, ये आपका चेंज नहीं होता है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ से मैक एड्रेस चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपके फ़ोन में इस तरीके से मैक एड्रेस शो नहीं होता है तो आप डायरेक्टली क्या करेंगे, सेटिंग में जाएंगे, उसके सर्च बॉक्स में आप लिखेंगे मैक एड्रेस।
और उसमें आपका ऑप्शन आ जाएगा wifi मैक एड्रेस, इस पर आप क्लिक कर देंगे, फिर यहाँ से आपका wifi मैक एड्रेस शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब मैं आप लोगों को ऐड करके बता देता हूँ कि उसको आप ऐड कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स उसके लिए सबसे पहले आपको राउटर को लॉगिन करना पड़ेगा, जैसे कि हमने पहले करा था। तो फ्रेंड्स मैं आपको डायरेक्टली करके बता देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आप लोगों का समय बचे। तो फ्रेंड्स आप मैक एड्रेस को ब्लैक लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं, व्हाइट लिस्ट में? अगर आप व्हाइट लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो इस तरीके से बॉक्स में आपका टिक होना चाहिए व्हाइट लिस्ट के आगे। अगर आप ब्लैक लिस्ट में करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ब्लैक लिस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको व्हाइट लिस्ट में करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आप क्या करेंगे, मैक एड्रेस को फिल करेंगे जो आप मैक एड्रेस ऐड करना चाहते हैं, ताकि वही पर्सन आपका wifi यूज़ कर पाए। तो यहाँ से हम इस तरीके से फिल करेंगे। इस तरीके से आप पूरा इसे फिल कर लीजिए मैक एड्रेस को। फिर यहाँ से आप रिमार्क डाल दीजिए, उस पर्सन का नाम ही लिख दीजिए जिस पर्सन का आप मैक एड्रेस यहाँ पे फिल कर रहे हैं, ताकि आपको भी याद रहे कि ये मैक एड्रेस किसका है। फिर यहाँ से आप क्या करेंगे, प्लस पे क्लिक कर देंगे इस तरीके से। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे नीचे ये आपका यहाँ से शो हो चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, लास्ट में नीचे ओके पे क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि आपका फाइनल यहीं से होता है। यहाँ से हम ओके कर देंगे। यहाँ पर आपका सेव सक्सेसफुली भी लिखा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब दोस्तों क्या है कि आपका मैक एड्रेस जो है वो ऐड हो चुका है। अब ये पर्सन अगर जब भी आपका wifi कनेक्ट करना चाहेगा वो इजीली कर सकता है। इसके अलावा थर्ड पर्सन आपका wifi कनेक्ट नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड्स इसे यहाँ से लॉग आउट कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स कैसी लगी आप लोगों को वीडियो, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, अगर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स मैं दोबारा से कहना चाहूँगा, जिन्होंने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आप लोगों को जो भी हमारे चैनल पर नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।